नमस्कार दोस्तों, मैं राजीव बंसल, आप देख रहे हैं HANSI KI AWAJ। मैं मेरे स्टूडियो HANSI KI AWAJ से बोल रहा हूँ। हम अपडेट लेकर फिर हाजिर हुए हैं ज़िले की। हिसार ज़िले में आज यानी कि देर रात्रि को जो रिपोर्ट आई है, 832 नए केसेस आए हैं, जिससे एक्टिव केसेस का आंकड़ा 6000 पार कर गया है और मौत का आंकड़ा 400 पार कर गया है। अब तक जब तक से संक्रमण चालू हुआ है ये 400 से पार कर गया है। वहीं हम आपको HANSI की रिपोर्ट दे देते हैं कि HANSI के अंदर देर रात्रि को, जिसे हम आज सुबह फ्लैश कर रहे हैं, 69 नए पॉजिटिव केसेज आए हैं और नए पॉजिटिव केसेज आने से जो संक्रमण का आंकड़ा है वो 400 के नज़दीक 400 पार कर गया है एक्टिव केसेस का। वहीं हम बता दें कि HANSI में कल दो दुर्भाग्यवश मौतें भी हुई हैं, एक 50 वर्षीय महिला की और एक छियासठ वर्षीय वकील की, जिनका सिसाई पुल शमशान गृह में प्रोटोकॉल से संस्कार किया गया है। वहीं हम ज़िले की कुछ और आपको खबरों से जोड़ते हैं कि ज़िले में केसेस ज़्यादा आने से और HANSI में ज़्यादा केसेस आने से हॉस्पिटलों में बहुत ज़्यादा रश है। कई हॉस्पिटल मरीजों को यानी ता-, तामीरदारों को हॉस्पिटल में भर्ती कराने पर मशक्क़त का सामना करना पड़ रहा है। डीसी मैडम ने कल पूरे हिसार का दौरा किया, हॉस्पिटलों का दौरा किया और 30 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर जिसे बोलते हैं, कंसंट्रेटर बोलते हैं कि जो वातावरण से सीधी ऑक्सीजन लेते हैं और एक मिनट में 5 से 10 लीटर की ऑक्सीजन उनसे मिल जाती है, दूसरी गैसेस को अलग करके। ऐसे 30 कंसंट्रेटर, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर आ गए हैं और डीसी मैडम ने कहा है कि हमने 100 कंसंट्रेटर की डिमांड की है। इस तरह से हिसार के अंदर और HANSI के अंदर लगातार केसेस बढ़ना एक चिंता का विषय तो है, विषय तो है ही, साथ में आपको सजगता भी कर रहा है कि आप दूसरी लहर के कहर से अपने आप को संक्रमण से बचाएँ। HANSI के अंदर बता दें कि एक 4 वर्षीय बच्ची भी कोरोना से संक्रमित मिली है, तो ये बच्चों में भी बहुत स्प्रेड आउट हो रहा है। हम बता दें कि बच्चों में भी यह फैल रहा है और अपने नौनिहालों को बचा के रखिएगा। कोरोना वायरस के जो सिम्टम्स है पहले वायरल होते थे, हमने डॉक्टर दीप्ति कटारिया का इंटरव्यू लिया था, उसने बताया कि अब डायरिया, डिहाइड्रेशन, मुंह का सूखना, उल्टी दस्त होना या कंजक्टिवाइटिस होना, आंखों में खारिश होना, ये और एलर्जी होना, ये भी लक्षण यानी कि कोविड के हो सकते हैं। बचाव में ही बचाव है। जीएच हांसी के अंदर वैक्सीनेशन चल रहा है और बता दें कि एक मई से 18 प्लस के वैक्सीनेशन शुरू हो जाएगा, जिसकी कल से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गई है। काफ़ी लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवा ली है ऐप के ऊपर। आप भी अपने नौजवान बच्चों को जो कि 18 प्लस के हैं, 18 18 के, उनकी रजिस्ट्रेशन करवाइएगा। और इन आंकड़ों से आप विचलित मत हों, लेकिन सावधान ज़रूर रहिएगा कि कोरोना किसी का सगा नहीं है। इस दूसरी लहर को हमें बिल्कुल यहीं ब्रेक करना है। मैं बार बार मेरे एडिटर अजय सैनी जो पार्षद हैं वो भी इल्तजा करते हैं और मैं भी इल्तजा करता हूं कि दो गज़ की दूरी मास्क है ज़रूरी। मैं मेरे स्टूडियो से बोल रहा हूं, इसलिए बिना मास्क के आपको नज़र आ रहा होगा। दो गज़ की दूरी मास्क है ज़रूरी और डिस्टेंस बना के रखिएगा, सैनिटाइज़ कीजिएगा और घर में भी हों तो आप स्नीजिंग आए या छींक आए तो एक दूसरे से थोड़ा सा दूरी बना कर रखिएगा। कोरोना का कहर बराबर हो रहा है, लेकिन प्रशासन सजग है, डॉक्टर्स वार वॉरियर की तरह काम कर रहे हैं। हम किसी को कोसते नहीं हैं कि भी किसी में खामी है, लेकिन सिस्टम को बनाने में डीसी मैडम, एसडीएम हमारे हांसी के लगे हुए हैं। धारा 144 शहर के अंदर लगी हुई है पूरे ज़िले में और बाज़ार छः बजे बाद बंद हो जाता है, उसके बाद नाइट नाइट लॉकडाउन शुरू हो जाता है। आप इन सब एसओपी की गाइडलाइंस का पालना कीजिएगा और खुश रहिए, अपनी इम्यूनिटी को बूस्टअप कीजिए और बच कर रहिए। ना उदासी का लम्हा किसी के पास आए, ईश्वर करे ये कोविड नाइन्टीन की दूसरी लहर देश से भाग जाए। मैं तो इतनी ही दुआ करता हूँ और आपकी स्वस्थ की कामना करता हुआ take care of your health. फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। बस।